Friends, welcome to my channel MediHut. And आज हम बात करने वाले हैं एक कंपोजिशन के बारे में जो कि हमारा रिफाक्सामिन होता है। क्या इसके यूजेस होते हैं, क्या डोज है एंड क्या साइड इफ़ेक्ट है, सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक कर लें। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इससे होगा क्या, जितनी हम आगे वीडियोस बनाएंगे वो आपके पास ज़रूर पहुंच जाएंगी और दवाइयों के बारे में आपको फुल जानकारी मिल जाएगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगर हम बात करें रिफाक्सामिन जो हमारा साल्ट है, ये हमारा सिरप और टैबलेट दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल होता है। तो मैं आपको उसके कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम के नाम बता देता हूँ जो कि आपको मार्केट में मिल सकते हैं। जैसे कि आरसीफैक्स आता है जो कि हमारा ल्यूपिन कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, या जिफाक्सिन का सिरप आता है जो कि एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, या रिफाक्सी मैक्स आता है जो कि हमारा जुएडेंटस कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम टैबलेट्स की बात करें तो ये टैबलेट जो है इसके अंदर रिफाक्सामिन ये 100 मिलीग्राम, 200 मिलीग्राम, 300 मिलीग्राम और 400 मिलीग्राम या 550 मिलीग्राम तक भी मिलती है। तो वो डॉक्टर अपने हिसाब से लिख सकता है कि डॉक्टर कितनी कितनी देना चाहता है। अगर हम बात करें कि रिफाक्सामिन जो है इसका वर्क क्या है, तो देखो रिफाक्सामिन ये एक प्रकार की एंटीबैक्टीरियल ड्रग होती है। इसका काम क्या होता है, ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन को किल करने में हेल्पफुल होती है। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये एंटीबैक्टीरियल ड्रग होती है। आप एक चीज़ हमेशा ध्यान रखें, जहाँ भी एंटी लग जाए, एंटी मिस होता है उसके अपोजिट, यानी जैसे कि अगर किसी को बैक्टीरिया से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन हो रहा है, अगर उसके आगे लगा देते हैं एंटी, एंटीबैक्टीरियल, यानी उसके अपोजिट के अंदर जो काम करेगी उस ड्रग को हम बोल सकते हैं एंटीबैक्टीरियल ड्रग। अगर हम बात करें इसके, जो हमारा रिफाक्सामिन होता है ये हमारा सिंगल साल्ट में भी आता है जिसके बारे में हम आज बात कर रहे हैं, और इसके अंदर कुछ कॉम्बिनेशन के साथ भी आता है, यानी और दवाई भी इसके साथ ऐड होके आती हैं। अगर हम रिफाक्सामिन सिरप के बारे में बात करें, इसकी एमआरपी कितने रुपए का मार्केट में आपको ये मिल सकता है, तो ये 60 एम एल का आपको 190 या एक सौ पचानवे रुपये के आसपास का मिल जाएगा। और एक कंपनी टू कंपनी वेरी करता रहेगा, किसी कंपनी के रेट लो भी हो सकते हैं या किसी कंपनी के रेट हाई भी हो सकते हैं, ये समय के साथ ये आगे चेंज भी हो सकते हैं। अगर हम बात करें इसके वर्क मैकेनिज़्म के बारे में, यानी रिफाक्सामिन जो हमारा साल्ट है ये काम कैसे करता है, तो जैसे कि मैंने आपको बताया ही था कि ये बैक्टीरियल से रिलेटेड होने वाले इन्फेक्शन को किल करने में हेल्पफुल होता है। अब जो है अगर हम बात करें कि करता क्या है, जैसे ही हमारे शरीर के अंदर रिफाक्सामिन एंटर करता है तो हमारे गट्स के अंदर या स्टोमच के अंदर या लीवर के अंदर ये हमारे बैक्टीरिया होते हैं, तो रिफाक्सामिन जाके क्या करता है, उनको जाके बैक्टीरिया की जो प्रोटीन सिंथेसिस होती है उसको रोक देता है, जिससे हमारा बैक्टीरिया किल हो जाता है और पेशेंट को आसान से रिलीफ मिलने लगता है। अगर हम बात करें इसके प्रॉपर यूजेस के बारे में कि इसका डॉक्टर इस्तेमाल करता ही क्यों है, तो इसका इस्तेमाल I B S and I B S D की स्थिति में करते हैं। आई बी एस क्या होता है हमारा? इरिटेबल बुबल सिंड्रोम। इसके अंदर होता क्या है, पेट ख़राब हो जाता है या लूज मोशन की बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जा सकती है या डायरिया की कंडीशन हो सकती है, तो इस स्थिति में डॉक्टर इसका यूज़ कर सकता है। एक इसके अंदर आई बी एस डी पाया जाता है, इसका इस्तेमाल कब किया जाता है, या तो अगर किसी को डायरिया की कंडीशन हो गई है या ट्रैवलर डायरिया हो गया है। ट्रैवलर डायरिया हम किसको बोल सकते हैं, अगर कोई पेशेंट को लूज मोशन, कहीं आप सपोज़ कि आप कहीं बाहर गए हुए हैं और वहाँ का बाहर का खान पीन खा रहे हैं, तो उससे होता क्या है कि हमारे शरीर के अंदर हैबिट वही होती है कि घर का खाने वाली, पर हम कहीं पे बाहर जा रहे हैं तो उस स्थिति में क्या होता है कि हमारे पेट के अंदर जो है दिक्कत ये होने लगती है कि खाना जो हम ले रहे हैं वो ज़्यादा ऑयली होता है, तो उस वजह से डायरिया की कंडीशन हो सकती है। तो अगर 10 दिन से ज़्यादा ये आपको दिक्कत बन रही है तो हम इसको ट्रैवलर डायरिया के रूप में कंडीशन कर सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। मैंने आपको इसके यूज़ बता दी, एम आर पी बता दी, एंड अगर हम डोजेस की बात करें कि इसकी डोज हमें कितनी कितनी लेनी चाहिए, ये जो है ये हमारा according to age and according to weight अलग अलग वेरी करता रहता है, तो आप उसके हिसाब से ले जितना आपको डॉक्टर ने सजेस्ट करा है। अगर आपको बिल्कुल प्रॉपर डोज जाननी है तो आपको स्क्रीन पर जो नंबर दिख रहा है आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या नीचे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। अगर हम बात करें इसके प्रिकॉशन के बारे में, यानी हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, तो जब भी आप इस दवाई को लें, एक तो आप ड्राइविंग बिल्कुल ना करें। अगर छोटा बच्चा है तो उसके लिए तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, पर अगर टैबलेट ले रहे हैं तो उसमें एक चीज़ का ध्यान रखें कि ड्राइविंग ना करें, या अल्कोहल जब आपने ले रखी हो तो उस स्थिति में भी इसको ना लें। अगर हम बात करें साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि इसके साइड इफ़ेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, साइड इफ़ेक्ट में कुछ साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं, जैसे कि वॉमिटिंग हो सकती है, हेडेक हो सकती है, या हमारा टॉयलेट का कलर जो है हमारा रेड भी हो सकता है। और कोई इसके इतने ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है। मैंने आपको इसके use, dose and side effect सब कुछ बता दिए हैं रिफाक्सामिन के बारे में, और कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम भी बता दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारी आने वाली वीडियोस के लिए आपके पास ज़रूर पहुंच जाएंगे। अगर आपकी कुछ भी शिकवा शिकायत है तो नीचे कमेंट कर दीजिए। I hope you like this video. Thank you for watching this video.